नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel sure success point one पे। आज मैं आप लोग के लिए लेकर आया हूं NTPC first and second shift question 15/3/2021 का जो पूछा हुआ है। लेकिन इसके पहले मैं आपको ये बताना देना चाहता हूं कि अगर आप चैनल पे नए आए हो तो पहले चैनल को subscribe करें, बेल आइकॉन को प्रेस करें और ऑल पे क्लिक करें अपने दोस्तों के साथ। अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और कमेंट ज़रूर करें। ठीक है, तो मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। तो चलिए देखते हैं क्या है क्वेश्चन। एक घन का विकर्ण सिक्स रूट थ्री है तो घन का आयतन क्या होगा। घन का आयतन ज्ञात करने के लिए बोल रहा है the diagonal of cube is six root three, then find the volume of cube. तो डायगोनल ऑफ क्यूब क्या होता है? डायगोनल ऑफ क्यूब जो होता है वो रूट थ्री इंटू ए होता है, जहाँ पे ए साइड है, डी फॉर डायगोनल है, जो कि सिक्स रूट थ्री दिया हुआ है, रूट थ्री इंटू ए हो गया, रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल हो गया। ठीक है, तो ए का वैल्यू मेरा सिक्स निकल गया। अब क्या हो जाएगा, वॉल्यूम क्या होता है, ए क्यूब होता है, मतलब साइड का क्यूब, तो सिक्स का क्यूब कितना हो जाएगा, टू हंड्रेड सिक्सटीन हो जाएगा। ठीक है, ये मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए देखते हैं ये क्या है क्वेश्चन में। वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जो चार छः आठ बत्तीस से पूरी तरह विभाजित हो जाए। Find the smallest number that is divisible by four six eight and thirty two. चलिए देखिए कैसे बनता है। इसमें इसमें जो दिया हुआ नंबर है फोर है, सिक्स है, एट है, थर्टी टू है, इससे छोटी से छोटी संख्या निकालना जो इस चारों से भी विभाजित हो जाए, डिविजिबल हो जाए। तो इसका मतलब इसका एलसीएम निकालने बोल रहा है। तो चलिए देखिए क्या करते हैं हम। सबसे पहले देखेंगे इसमें बड़ा नंबर कौन है, तो थर्टी टू है। तो थर्टी टू है तो देखेंगे क्या कि ये चार से थर्टी टू कट जाएगा। ठीक है, तो इसको क्या करना है, इसको लेना नहीं है। फिर उसके बाद देख रहे हैं आठ से भी थर्टी टू कट जाएगा, तो आठ को भी लेना नहीं है। अब सीधे हम देखेंगे क्या सिक्स से कटेगा नहीं, तो सिक्स और थर्टी टू का हम सिंपल एलसीएम निकाल देंगे। अब हम क्या करेंगे, टू से लगाएंगे, टू थ्री जा टू सिक्सटीन जा, अब कटेगा नहीं तो क्या करेंगे, सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट, फोर्टी एट टू जा नाइन्टी सिक्स, तो नाइन्टी सिक्स मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए देखिए ये मेरा क्वेश्चन है क्या, इसको इवेल्युएट करना है। जीरो पॉइंट टू का cube minus zero point zero two का क्यूब। तो अगर हम इसको फार्मूला पे बैठाते हैं तो ये टाइम टेकन हो जाएगा, है ना। तो इसको हम क्या करेंगे, नॉर्मली बनाएंगे। हम ये जानते हैं कि टू का क्यूब कितना होता है, एट होता है, है ना, और यहाँ भी टू का क्यूब एट होता है। लेकिन बीच में क्या है, माइनस है। अब हम ये क्या करेंगे, पॉइंट जीरो पॉइंट टू का क्यूब है, मतलब zero point two into zero point two into zero point two. तो इसका मतलब क्या है कि जीरो पॉइंट टू को हम तीन बार मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो पॉइंट के बाद तीन डिजिट होना चाहिए। तो एक डिजिट तो लिख चुके हैं, एक दो और लिख देंगे तो पॉइंट के बाद तीन डिजिट मेरा हो गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे जीरो पॉइंट जीरो टू है, इसका मतलब ये तीन बार लिखा हुआ है, तो इसका मतलब जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये छः डिजिट होना चाहिए पॉइंट के बाद। एक डिजिट लिख चुके हैं, दो तीन चार पाँच छः, यहाँ पे पॉइंट डाल देंगे, बीच में क्या है, माइनस है। अब हम क्या करेंगे, आसानी से माइनस कर देंगे। क्या लिखेंगे, zero point zero zero eight और यहाँ पे zero point zero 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 कितना जीरो, दो चार एक पाँच, तो तीन हो गया, चार पाँच और फिर एट लिखेंगे, इसके ऊपर जीरो डाल सकते हैं। उसके बाद हम माइनस कर देंगे, ये दो हो जाएगा, ये नौ हो जाएगा, ये भी नौ हो जाएगा, ये सात हो जाएगा, जीरो जीरो इतना हो जाएगा। तो ये मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए ये क्वेश्चन में क्या कर रहा है, किसी बेलन की ऊंचाई चौदह मीटर है और वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल 660 मीटर स्क्वायर है, तो आयतन ज्ञात करें। A cylinder has height 14 meter and curved surface area 660 meter square, then find the volume of cylinder. यानी हाइट दिया हुआ है कितना, 14 मीटर, और एरिया यानी कर्व सरफेस एरिया कितना दिया हुआ है, 660। Curve surface area of cylinder जो होता है वो two pi, two pi R H होता है, जो कि 660 है। तो टू इंटू पाई का value twenty two by seven, R का वैल्यू निकालना और एच दिया हुआ है fourteen equal to six hundred sixty. ये कटेगा कितना से, ट्वेंटी टू थ्री जा थर्टी बार में कटेगा, सेवन टू जा कटेगा, टू से फिफ्टीन टाइम्स में कटेगा। तो आर का जो वैल्यू निकल गया वो फिफ्टीन बाई टू निकल गया। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, अब इसके बाद हम वॉल्यूम निकालेंगे। तो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर यानी बेलन का आयतन क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है। पाई का value twenty two by seven, R का value fifteen by two into fifteen by two into height कितना है, फोर्टीन है। ये सेवन टू जा कैंसिल होगा, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, और टू से इलेवन टाइम्स में ये कैंसिल हो जाएगा। तो eleven into fifteen into fifteen करेंगे, जो मेरा मल्टीप्लाई करने पे नंबर आएगा वो ऑप्शन में देखेंगे, वो है तो वही मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए देखते हैं ये क्वेश्चन क्या कर रहा है। यदि किसी खंभे की ऊंचाई six hundred, six root three metre है और उसकी परछाई छः मीटर है तो सूर्य का उन्नयन कोण ज्ञात कीजिए। एक <clears throat> पोल है जिसका height six root three metre है और इसका जो शैडो है वो सिक्स मीटर है। तो सूर्य का जो है एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन कितना होगा, ठीक है। तो इसका मतलब एक पोल चलो मान लेते हैं, ये बना देते हैं, जिसका हाइट कितना है सिक्स रूट थ्री है और इसका परछाई क्या होगा, इधर बनेगा। जब परछाई इधर बनेगा तो वही एंगल ऑफ क्या बोल रहा है, वही उन्नयन कोण कितना होगा ये पूछ रहा है। तो चलो मान लेते हैं ये थीटा है, ठीक है, और ये शैडो का जो लेंथ है वो सिक्स मीटर है, ठीक है। अब क्या है, ये थीटा है, इसके सामने ये पी होगा ये बी होगा, तो पी और बी के बीच में किसका रिलेशन होता है, पी और बी के बीच में टैन थीटा का रिलेशन होता है। तो tan theta equal to P by B होता है, तो पी का वैल्यू सिक्स रूट थ्री है और बी का वैल्यू सिक्स है, जो सिक्स से सिक्स कैंसिल हो जाएगा तो टैन थीटा का वैल्यू कितना हो गया, रूट थ्री। तो टैन थीटा में रूट थ्री किसका होता है, टैन थीटा में जो रूट थ्री होता है वो टैन सिक्सटी डिग्री का होता है। तो टैन से टैन एलिमिनेशन हो गया तो theta equal to sixty degree हो गया, जो मेरा करेक्ट आंसर है। क्लियर। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए देखते हैं ये क्वेश्चन क्या कर रहा है। If cosec x minus cot x equal to one then find the value of cosec x minus cot x. इसके लिए क्या करेंगे, हम एक चीज जानते हैं क्या, cosec square x minus cot square x का वैल्यू क्या होता है, वन। अब ये a square minus b square के फॉर्म में है तो हम क्या करेंगे, इसको cosec x plus cot x लिखेंगे into cosec x, cosec x minus cot x लिखेंगे इक्वल टू वन, मतलब a plus b into a minus b के फॉर्म में सेट हो गया। Cosec x minus cot x का वैल्यू कितना है, वन है, तो इसकी जगह पे हम क्या करेंगे, वन पुट करेंगे और ये ऐसा ही लिख देंगे cosec x plus cot x लिखेंगे, ठीक है, इक्वल टू वन हो गया। तो वन अगर इधर लेके भी जाते हैं तो ये क्या हो जाएगा, cosec x plus cot x का वैल्यू क्या हो जाएगा, फिर से वन ही हो जाएगा, ठीक है। तो ये मेरा करेक्ट आंसर वन यानी ए हो गया, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए देखते हैं इसमें क्या कह रहा है। दो संख्याएं सात अनुपात आठ के अनुपात में यदि इनमें से प्रत्येक संख्या में तीन जोड़ा जाता है तो इनका अनुपात आठ अनुपात नौ हो जाता है, तो ये संख्याएं कौन सी है। Two numbers in the ratio seven is to eight, if three added in each number then new ratio will be eight, eight is to nine, then find two number. क्या बोल रहा है कि दो नंबर है सेवन एक्स और एट एक्स है, इसमें दोनों में क्या बोला जा रहा है कि तीन अगर ऐड कर दिया जाता है तो रेशियो जो हो रहा है वो एट इज टू नाइन हो जा रहा है। अब हम इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, नाइन इज सेवन जो सिक्सटी थ्री एक्स होगा प्लस ट्वेंटी सेवन हो जाएगा और इक्वल टू ये कितना हो जाएगा, सिक्सटी फोर एक्स होगा प्लस ट्वेंटी फोर हो जाएगा। एक्स वाले को एक तरफ करेंगे तो कितना हो जाएगा, इधर एक्स होगा sixty four x minus sixty three x, तो एक्स बचेगा और ट्वेंटी सेवन में से ट्वेंटी फोर माइनस होगा तो थ्री होगा। तो जब एक्स का वैल्यू मेरा थ्री निकल गया तो मेरा नंबर कौन कौन है, एक था सेवन एक्स, तो सेवन एक्स यानी सेवन इंटू थ्री यानी कितना हो जाएगा, ट्वेंटी वन हो जाएगा। और एक था कितना, एट एक्स, जो कि एट इंटू थ्री यानी कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फोर हो जाएगा। तो ट्वेंटी वन और ट्वेंटी फोर कौन सा ऑप्शन में है, बी ऑप्शन में। ये मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए देखते हैं ये क्वेश्चन में क्या कह रहा है, किसी बगीचे की लंबाई तथा चौड़ाई का अनुपात दो अनुपात एक है, यदि इस बगीचे का परिमाप साठ मीटर है तो उसकी लंबाई क्या होगी। The ratio of length and breadth of a garden is two is to one, if perimeter of this garden is sixty metre find the length of the garden. तो हम जानते हैं क्या पेरीमीटर दिया, दिया हुआ है क्या, two into L plus B, ये होता है पेरीमीटर रेक्टेंगल का। पेरीमीटर दिया हुआ है सिक्सटी, टू इंटू एल कितना है, टू टू है और बी वन है, तो ये रेशियो में है, तो हम इसको टू एक्स प्लस एक्स करके लिखेंगे, तो टू से ये कटेगा थर्टी टाइम्स में, तो thirty equal to three x हो गया, तो एक्स से थ्री से ये कट जाएगा टेन टाइम्स में, तो एक्स इक्वल टू टेन निकल गया। तो मेरा क्या निकालने के लिए बोल रहा था, ब्रेथ, सॉरी ब्रेथ नहीं लेंथ बोल रहा है। तो लेंथ मेरा कितना है, लेंथ मेरा कितना है, टू एक्स है, यानी टू इंटू टेन, तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी। ट्वेंटी मेरा कौन सा ऑप्शन में, बी ऑप्शन में, ये मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखते हैं कुछ और क्वेश्चन। एक क्वेश्चन रीजनिंग का था कि 123 का जो संबंध है 36 से वो 2 टू 1 से क्या होगा। तो यहाँ पे 1 2 3 से 36 हुआ है, तो कैसे हुआ है, 1 प्लस टू प्लस थ्री करते हैं तो three two five one six, six का स्क्वायर 36 होता है, तो ये कितना हो जाएगा, two plus two four, four plus one five, five का स्क्वायर कितना होता है, 25 होता है, तो 25 मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो रहा है, 5 का स्क्वायर 25, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए देखते हैं कुछ क्वेश्चन मेरे पास जीके का आया है, तो अगर आप इसका आंसर जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में इसको लिखें, ठीक है। सबसे पहला इसमें जीके में क्वेश्चन आया था, क्या महाभारत की रचना संस्कृत में किसने किया था। दूसरा क्वेश्चन है सबसे पहले जनगणना कब हुई थी। तीसरा क्वेश्चन है कोशिका की खोज कब हुआ था। चौथा क्वेश्चन है यूएनओ का जनरल असेंबली महासभा किस माह में शुरू होता है। पांचवा क्वेश्चन है कौन सा रेलवे मार्ग को यूनेस्को ने विश्व विरासत सूची में शामिल किया है। ये पांच क्वेश्चन मेरे पास आया था, तो अगर आप इसका आंसर जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, ठीक है। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मैं कोशिश, अ, मैं कोशिश करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्यूशन मैथ्स का अच्छे से दे पाऊँ, अ, सकूँ, ठीक है। और आपसे निवेदन है कि आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, ठीक है। और चैनल को subscribe ज़रूर करें ताकि आप लोग को नोटिफिकेशन मिलता रहे, ठीक है।